प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ अंग्रेज़ों के दुर्गत शत्रु टीपू सुल्तान के बारे में, जो मैसूर के सुल्तान के रूप में प्रसिद्ध रहे हैं और जिन्होंने अंग्रेज़ों के साथ दो लड़ाइयाँ लड़ी और अंततः युद्ध करते हुए ये जो उनका देहांत हो गया। विद्यार्थियों, टीपू के चरित्र के विषय में तत्कालीन और आधुनिक इतिहासकारों ने विरोधी मत व्यक्त किए हैं। उनके विपक्ष के इतिहासकारों ने लिखा है कि वे कठोर, अत्याचारी और धर्मान शासक था और उसे अपनी योग्यता का बहुत घमंड था और वह विज्ञान, चिकित्सा शास्त्र, इंजीनियरिंग, सैनिक व्यवस्था, व्यापार आदि सभी के विषय में अपने मत प्रकट किया करता था, जबकि उसे इनका पर्याप्त ज्ञान नहीं था। और साथ ही इतिहासकार जो है कर्नल विल्कस उसके बारे में लिखता है कि हैदर चरित्र के मूल्यांकन में कभी ही भूल करता था, जबकि टीपू कभी ही ठीक हो सक, होता था। टीपू के विषय में विद्यार्थी ये भी कहा जाता है कि वे अत्याचारी था और उसने अपने समय में अनेक व्यक्तियों को कठोर यातनाएँ दी। विद्यार्थियों ये माना जाता है कि टीपू जो है उसमें राजनीतिक दूरदर्शिता की कमी थी और इसी कारण वह अपने पड़ोसी राज्यों से सहायता प्राप्त करने के स्थान पर उसने दूरस्थ फ्रांस और अन्य मुस्लिम राज्यों, मिस्र आदि से सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया और अपनी इन्हीं त्रुटियों के कारण टीपू ने अपना साम्राज्य खो दिया। यानी उसके बारे में ये कहा गया है कि हैदर अली एक साम्राज्य का निर्माण करने के लिए पैदा हुआ था और टीपू उसे खोने के लिए। परंतु इतिहासकारों के उपरोक्त कथन को हम पूरी तरह स्वीकार नहीं कर सकते हैं। अनेक ऐसे भी इतिहासकार हैं जो टीपू के चरित्र और उसके कार्यों के विषय में कुछ भिन्न प्र, मत प्रकट करते हैं। वस्तुतः टीपू से अंग्रेज बड़े ही आतंकित रहते थे। इसी कारण अंग्रेज लेखकों ने उसे सीधा दित्य यानी मॉनिस्टर प्योर एंड सिंपल कहा है। टीपू टीपू की आकृति में उन्हें नेपोलियन की मूर्ति दिखाई पड़ती थी और इसलिए किसी भी कीमत पर वे उसे समाप्त करना चाहते थे। टीपू अंग्रेजों का कट्टर दुश्मन था और वह शुरू से ही अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने की योजना बना रहा था। अंग्रेजों से उसे बहुत घृणा थी तथा अंग्रेज कैदियों का अक्सर वध वह करवा दिया करता था। वह कई भाषाओं का ज्ञाता भी था। उसे फारसी और कन्नड़ भाषाओं का अच्छा ज्ञान था। अपने पिता के समय से ही राजकाज, सेना संचालन तथा शत्रु के साथ युद्ध करने का क्रियात्मक ज्ञान उसे प्राप्त हो गया था और वे उच्च कोटि की प्रतिभा होते हुए भी अपने पिता के समान, लेकिन वे कूटनीतिक चालों तथा राजनीतिक दांव पेचों की मर्मज्ञता उसमें नहीं थी और इसी कारण विद्यार्थियों व अपने खिलाफ बने हुए शत्रुओं के संगठन को तोड़ने में असफल रहा। उसमें सैन्य संचालन और व्यूह रचना की अद्भुत योग्यता थी। शत्रु पर अभियान आक्रमण करने में भी वह पारंगत था, लेकिन वह थोड़ा अहंकारी भी था। वह अपनी योग्यता में आवश्यकता से अधिक विश्वास रखता था और इसी कारण अपने अधीनस्थ सेनापतियों के परामर्शों की अवहेलना किया करता था और जिसकी वजह से उसे कभी-कभी जो है बहुत अनिष्टकारी परिणाम भुगतने पड़े थे।
वह राजनीति में रुचि रखता था और इसीलिए विदेशी राज्यों से भी व्यवहार करने में वह कुशल था और अनेक देशों में उसने अपने राजदूत भेजकर उनसे संपर्क स्थापित करने का प्रयास किया था। मराठा और निजाम से सहायता न मिलने तथा अंग्रेज़ों से शत्रुता होने में उसका स्वयं का कम और इतिहास की घटनाओं व तत्कालीन परिस्थितियों का दोष ज़्यादा दिखाई देता है। उसने निज़ाम और मराठों की मित्रता हो जाने के पश्चात वह मुगल बादशाह को सिंधिया के प्रभाव में समझकर ही सत्रह सौ छियासी ईस्वी में खुतबा अपने नाम से पढ़वाया था तथा उसने निजाम से मित्रता और विवाह संबंध का भी प्रस्ताव रखा था, जो कि निजाम के द्वारा ठुकरा दिया गया था। विद्यार्थियों, टीपू एक साहसी सैनिक और सेनापति था। तृतीय मैसूर युद्ध में बुरी तरह से कमज़ोर हो जाने के बावजूद, अपना आधा राज्य खो देने के बावजूद भी उसने साहस नहीं छोड़ा था और अपनी पराजय को स्थायी मानने के बजाय तुरंत ही उसने अपनी शक्ति को पुनः एकत्रित करना शुरू कर दिया था। आंशिक रूप से ये कहा जा सकता है कि भारतीय शासकों में वही अकेला ऐसा शासक था जिसने बिना किसी समझौते के विदेशी शक्ति यानी अंग्रेज़ों के खिलाफ निरंतर संघर्ष किया। विद्यार्थियों, टीपू अपने पिता के समान निरंकुश शासक था, लेकिन प्रजा के सुख दुख का पूरा ध्यान रखता था। उसके शासनकाल में या उसके राज्य में कृषि व्यवस्था काफ़ी उन्नत अवस्था में थी, व्यापार तथा कारोबार भी काफ़ी बड़ा चढ़ा था। कट्टर मुस्लिम होते हुए भी धर्मांध नहीं था। उसके श्रृंगेरी पत्रों से ये पता चलता है कि उसने अनेक मन, अनेक हिंदुओं को उच्च पद प्रदान किए थे। उसने मंदिरों के निर्माण के लिए भी आर्थिक सहायता प्रदान की थी। उसके महल के आसपास मंदिरों का विद्यमान होना ये स्पष्ट जो है प्रकट करता है कि वह धर्म जो है सहिष्णु था और उसके जो शाही महल है उसके निकट ही श्री वेंकटरामन्ना श्रीनिवास और श्री रंगनाथ के मंदिर मौजूद होना उसकी विशाल हृदयता और सहिष्णुता का स्पष्ट प्रमाण है। समस्त मैसूर राज्य में विद्यार्थियों जितने भी मंदिर मौजूद हैं वे किसी न किसी रूप में सुल्तान टीपू द्वारा प्रदत्त भेंटों और इनामों से लाभान्वित हुए थे। कोई भी व्यक्ति आज भी मैसूर जाकर सुल्तान टीपू की असांप्रदायिकता व धार्मिक सहिष्णुता के मुंह बोलते प्रमाण अपनी आंखों से देख सकता है। उसने उसने जैसा कि मैंने अभी कहा कि अनेक मंदिरों के निर्माण में आर्थिक सहायता दी थी और इतिहासकार सुरेंद्रनाथ सेन लिखते हैं कि टीपू जानता था कि हिंदू जनमत को किस तरह विजित किया जाता है और उसका पतन धार्मिक असहिष्णुता के कारण तो बिल्कुल नहीं हुआ था। विद्यार्थियों, टीपू जो है सुधारवादी भी था। वह राज्य के प्रत्येक विभाग के कार्य का बड़े परिश्रम के साथ निरीक्षण करता था। उसने शासन के प्रत्येक विभाग में सुधार किए, नाप तोल प्रणाली तथा व्यापारिक नियमों में लाभकारी सुधारों को उसने प्रचलित किया।
अपराधियों को वह कठोर सजा देता था, इसीलिए उसके राज्य में अपराध बहुत कम होते थे। न्याय प्रणाली में उसने अपने पिता का अनुकरण किया। इस प्रकार वह एक सफल शासक था। इतना होते हुए भी अपने पिता के समान उसमें कूटनीतिज्ञता तथा व्यवहार कुशलता नहीं थी। लेकिन निसंदेह ये कहा जा सकता है कि टीपू सुल्तान एक सच्चा देशभक्त था। उसमें देश प्रेम कूट कूट कर भरा हुआ था। उसने कभी भी किसी देश या राज्य के खिलाफ लालच में आकर अंग्रेज़ों का साथ नहीं दिया और इस बात में उसका चरित्र मराठा तथा हैदराबाद के निजाम से कहीं अधिक श्रेष्ठ था। असफल हो रहते हुए भी भारतीय इतिहास में टीपू का नाम अमर है। उसके संदर्भ में ये कहा जाता है जैसा कि जो बंगाल के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने कलकत्ता में मई 1799 में लिखा था कि उस समय टीपू सुल्तान ही एकमात्र शक्ति थी जो हमारी सेनाओं का मुंह मोड़ने की ताकत रखती थी। अब से टीपू की मौत के बाद भारत में हमारा अंग्रेजी साम्राज्य दृढ़ और सुरक्षित हो गया है। विद्यार्थियों, यद्यपि टीपू को गुजरे हुए आज 221 से भी ज़्यादा साल बीत चुके हैं, लेकिन लोग आज भी टीपू का उसके चारित्रिक गुणों और देश पर मर मिट जाने के कारण हार्दिक सम्मान करते हैं। उसके आलोचकों की तुलना में टीपू के प्रशंसकों की संख्या जो है आज भी ज़्यादा है। ब्रिटिश इतिहासकार पी रॉबर्ट्स ने लिखा है कि यदि पी टीपू सुल्तान एक दुर्घट शत्रु एवं निरंकुश शासक था, किंतु अंग्रेजों के प्रति शत्रुता में उसकी एक रूपता देखकर उसके प्रति श्रद्धा से सिर झुक जाता है। अपने पिता हैदर अली की भांति वह भी इस नग्न सत्य को समझता था कि किसी देसी शासक की अपेक्षा ब्रिटेन उसका और भारत का सबसे बड़ा शत्रु था और इसीलिए उसने अपने स्वदेशी शत्रु शासकों के खिलाफ अंग्रेजों से सभी साठ कभी साठगांठ नहीं की। वहीं कार्ल मार्क्स ने भारतीय इतिहास पर जो नोट्स लिखे उसमें लिखा है कि हैदर अली और उसके पुत्र टीपू साहब ने कुरान पर हाथ रखकर अंग्रेजों से अनंत घृणा करने और उन्हें कुचलने की कसम खाई थी। तो विद्यार्थियों, हम ये कह सकते हैं कि टीपू सुल्तान जो है वो अंग्रेजों का जो है कट्टर शत्रु था और साहसी और कभी पराजय न स्वीकार करने वाला शासक था। फिर भी सेनापति के रूप में जो है उसने एक भयंकर भूल की थी और उसने अपनी घुड़सवार सेना की अपेक्षा अपनी पैदल सेना और किलेबंदी पर अधिक बल दिया था और इसी कारण उसकी युद्ध नीति जो है आक्रामक होने के स्थान पर सुरक्षात्मक बन गई थी और यही उसकी पराजय का एक मुख्य कारण भी बनी। विद्यार्थियों, निसंदेह वह अपने पिता की भांति सफल और योग्य सिद्ध नहीं हो सका था, परंतु तब भी वे योग्य और साहसी शासक था, इसमें कोई संदेह नहीं है। संभवतः उसकी असफलता ही उसके व्यक्तित्व को स्पष्ट रूप से उभर कर सामने नहीं आने देती, क्योंकि हम जानते हैं कि एक शासक के लिए असफलता और पराजय से बुरी अन्य कोई चीज़ नहीं होती है। विद्यार्थियों, टीपू एक चित्र आपके सामने है। इसमें टीपू सुल्तान की पताकाएँ और सिंहासन का चरणासन जो है दिखाया गया है। सुल्तान टीपू के मैसूर साम्राज्य का जो चिन्ह है, राजकीय चिन्ह है, वो शेर था। उसके अद्भुत राज सिंहासन की कलंगी जो है मोर थी। उसका चरणासन सोने का बना, सिंह का मुंह था, जैसा कि आपको इस चित्र में दिखाई दे रहा है। उसकी दोनों आंखें और दांत बिल्लौर के थे और सिर के ऊपर की धारियां चमकते हुए सोने की थी। टीपू सुल्तान की पताकाओं पर सूर्य का चिन्ह होता था। इधर उधर की दोनों पताकाएं लाल रेशम की थी, जिनके बीच में सोने की किरणों के सूरज बने हुए थे। बीच की पताका हरे रंग की थी, जिस पर सुनहरा सूरज कड़ा हुआ था। पताकाओं के ऊपर के जो सिरे हैं वो ठोस सोने के बने थे, जिनमें लाल हीरे और जम जमुर्द जड़े थे। ये तीनों बहुमूल्य पताकाएं और चरणासन वर्तमान में इंग्लैंड के राजमहल में रखे गए हैं। तो विद्यार्थियों, हम देखते हैं कि मैसूर के सुल्तान टीपू ने अपने राज्य से और देश से ब्रिटिश सरकार को बाहर निकालने का, ब्रिटिश शासन को समाप्त करने का काफ़ी प्रयास किया, लेकिन विश्वासघातियों ने जो है उसको सफल नहीं होने दिया और अंततः जो है उसकी पराजय हो गई और युद्ध करते हुए जो है उसकी मृत्यु हो गई। तो इस प्रकार टीपू सुल्तान की जब मृत्यु हो गई तो उसके बाद बाद के जो है देसी रियासतों को भी ये लगा कि अब जो है उनके राज्य भी सुरक्षित नहीं हैं, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। नाना फडणवीस की भी आंखें पूरी तरह खुल चुकी थी और टीपू के पतन की खबर को सुनकर उसने कहा, टीपू खत्म हो गया, ब्रिटिश शक्ति में बढ़ोतरी हो गई, अब पूरा हिंदुस्तान उनका है, पूना उनका दूसरा शिकार होगा, लगता है कि बुरे दिन आ गए हैं, भाग्य के लिखे से कोई नहीं बच सकता है। इतिहास गवाह है कि ये स्वयं नाना की पॉलिसी से हुआ। तो विद्यार्थियों, जैसा कि हमने अभी शब्दों का इस्तेमाल किया कि बुरे दिन आ गए हैं और भाग्य में जो लिखा है उसे कोई बच नहीं सकता, तो एक के बाद एक अन्य देशी रियासतें, चाहे मराठा हो या निज़ाम हो या फिर सिख या अवध, एक के बाद एक जो है अंग्रेज़ जो है उनको समाप्त करते चले गए और अंततः पूरे भारत देश पर उनका अधिकार स्थापित हो गया। लेकिन आज भी टीपू का नाम उसके संघर्ष के लिए, उसकी देशभक्ति के लिए इतिहास में अमर है। धन्यवाद।